yoga kranti parivar के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। हमेशा की तरह एक बार पुनः मैं आप सभी के सामने लेकर आया हूँ योग की एक नई VACANCY। लेकिन शुरुआत करने से पहले आप सभी से कहना चाहूँगा कि यदि आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तब आप सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ लाइक करें, शेयर करें, शेयर ज़रूर करें ताकि अधिक से अधिक लोगों तक हमारा यह मैसेज पहुंच सके। यदि आपने बेल आइकन का बटन नहीं दबाया है तब आप बेल आइकन का बटन भी दबा दें ताकि सारे नोटिफिकेशन आपको सही समय पर मिल सकें। यदि आपने हमारे पुराने वीडियो नहीं देखे हैं तो उनको भी आप देख लीजिएगा, हमारी प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियो आपको मिल जाएंगे। श्री सप्तश्रृंगी आयुर्वेद महाविद्यालय एंड हॉस्पिटल जो कि नासिक महाराष्ट्र में स्थित है, यहाँ पर योग की VACANCY आई हुई है। यह महाविद्यालय एंड हॉस्पिटल जो है Maharashtra university of health science Nashik से संबंधित है। 1999 में इसकी स्थापना हुई थी, लगभग 20 साल इसको हो चुके हैं। यह एडवर्टाइजमेंट जो आप देख रहे हैं यह 16/9/2020 को जारी किया गया था। यह नोटिफिकेशन मैं व्हाट्सएप ग्रुप पर भी डाल दूंगा। यदि आप yoga kranti parivar के व्हाट्सएप ग्रुप से जुड़े होंगे तब आपको यह नोटिफिकेशन मिल जाएगा। नीचे यदि आप आएंगे तो डिपार्टमेंट सब्जेक्ट दिए गए हैं, प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर के पद यहाँ पर बताए गए हैं। नीचे आप 17वें नंबर पर आएंगे तो योग के बारे में लिखा हुआ है कि योग डिपार्टमेंट है, लेकिन ना ही प्रोफेसर के बारे में बताया गया है, ना ही एसोसिएट प्रोफेसर के बारे में बताया गया है और ना ही असिस्टेंट प्रोफेसर के बारे में बताया गया है कि कितने पद हैं। तो मैं इनकी बात नहीं करूंगा। लेकिन यदि आप नोट्स के अंतर्गत सेकंड नंबर नोट पर आएंगे तो लिखा हुआ है one yoga teacher in the department of Swasthvrat on part time basis, मतलब एक yoga TEACHER की आवश्यकता है स्वास्थ्यव्रत डिपार्टमेंट के अंतर्गत जो कि पार्ट टाइम VACANCY है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर, प्रोफेसर और एसोसिएट प्रोफेसर के पद हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते, इसलिए मैं इसकी बात नहीं कर रहा हूँ। लेकिन एक VACANCY तो यहाँ पर क्लियर है जो कि स्वास्थ्यव्रत डिपार्टमेंट के अंतर्गत है, पार्ट टाइम है और yoga TEACHER की है। फिर आप नीचे आ जाएंगे तो नीचे यहाँ पर बहुत सारी जानकारी दी गई है। प्रोफेसर, एसोसिएट प्रोफेसर और असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए क्या क्वालिफिकेशंस होना चाहिए इसके बारे में बताया गया है। यदि आपको ठीक लगता है तो आप रोक करके पढ़ लीजिएगा, लेकिन इसके बारे में मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि ऊपर जो है पोस्ट मेंशन नहीं की गई है कि कितने पद हैं।
यदि आप यहाँ पर असिस्टेंट प्रोफेसर, प्रोफेसर या एसोसिएट प्रोफेसर के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो पहले इनके दिए गए नंबर पर फ़ोन लगा लें। वेबसाइट पर भी नंबर अवेलेबल है, आप उसके माध्यम से नंबर निकालिए, इनसे पता कर लीजिए कि कितनी वैकेंसी हैं। साथ ही साथ ध्यान रखना है, स्वास्थ्य व्रत डिपार्टमेंट के अंतर्गत एक वैकेंसी इन्होंने बताई है, लेकिन ऑफिशियल नोटिफिकेशन में कहीं पर भी उसकी क्वालिफिकेशंस क्या रहेंगी यह नहीं बताया गया है, तो आप वह भी पूछ लीजिएगा यदि आप आवेदन कर सकते हैं। जनरल नोट्स भी यहाँ पर बताए गए हैं, उसको भी आप पढ़ लीजिएगा। ज़्यादा कुछ मैं यहाँ पर नहीं बताने वाला हूँ। लास्ट डेट यहाँ पर बताई गई है तीस नौ दो हज़ार बीस से पहले आपको आवेदन करना है। आवेदन कैसे करना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। आवेदन आपको प्लेन पेपर में करना है जो कि यहाँ पर दिया गया है। साथ ही आपको अटेस्टेड कॉपी लगानी है, सर्टिफिकेट लगाने हैं और आपको एक्सपीरियंस लगाना है और भेज देना है the chairman Shri Saptashringi Ayurveda Mahavidyalaya and hospital Nashik. Pin number दिया गया है four two two zero zero three. इस पते पर आपको भेजना है और लास्ट डेट रहेगी तीस नौ दो हज़ार बीस। तो अभी के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।